वेलकम फ्रेंड्स, आज हम लोग ये समझेंगे कि अभी जो bird flu चल रहा है या जो bird flu डिटेक्ट हुआ है कुछ बर्ड्स में, उसके चलते हमें चिकन या egg खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए, राइट। और ये एक्चुअल में बीमारी होती क्या है उसी के बारे में थोड़ी सी मैं आप लोगों को जानकारी दूंगा। सबसे पहले बताना चाहूँगा कि ये जो बीमारी है ये एक वायरस के कारण होती है। इन्फ्लुएंजा वायरस, उसके चार टाइप होते हैं, type A, type B, type C और टाइप डी। जो टाइप ए और बी है इंसानों में इन्फेक्शन कराती है और दूसरे भी बर्ड्स और एनिमल में करा सकती है। जो एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस है जो कि बर्ड्स में कराता है, ये एक तरह का आरएनए वायरस है जो एक्वेटिक बर्ड्स होती है उसके अंदर होता है, और जो दूसरे डोमेस्टिक बर्ड्स होती हैं जैसे कि चिकन हो गया या टर्की हो गया या डक, इनमें इन्फेक्शन हो सकता है। और इसकी मोर्टेलिटी रेट बहुत ज़्यादा है, मतलब इसमें ऐसा आप समझेंगे कि एक लो पैथोजेनिक वायरस होता है और एक हाई पैथोजेनिक वायरस होता है। अगर हाई पैथोजेनिक वायरस के कारण इन्फेक्शन हुआ तो जो पोल्ट्री है उसमें 90 टू 100% चांस है कि उनकी डेथ हो जाएगी। तो काफ़ी ये तेज़ी से फैलता है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको समझने वाली है कि ये bird flu एक बर्ड से दूसरे बर्ड में फैलता है, कुछ एनिमल में फैल सकता है, लेकिन इंसानों में बहुत रेयर है, फैलता है पर बहुत रेयर है। जो पहला केस डिटेक्ट हुआ था bird flu का कि किसी बर्ड से इंसान में हुआ था, वो 1997 में हुआ था और अब तक लगभग 700 तक जो केसेस हैं डिटेक्ट हुए हैं। इंडिया में एज सच इस तरह के कोई केस डिटेक्ट नहीं हुए, पर जो रियल प्रॉब्लम ये है कि ये इन्फ्लुएंजा वायरस है जिसके अंदर एंटीजेनिक चेंजेज होने के चांसेस रहते हैं, मतलब इसका स्ट्रेन बदल सकता है। जैसे कि ये कोरोना वायरस है, अभी उसी के जैसा मिलता जुलता ही वायरस है। इन्फ्लुएंजा वायरस के भी बहुत सारे सब टाइप्स होते हैं। तो अभी जो बर्ड्स में होता है वो H five N one virus है, ज़्यादातर केसेस में मिलता है, और एक और वायरस है एच सेवन एन नाइन, ये दोनों हैं जो इंसान में होते हैं। वैसे तो इसके बहुत सारे मल्टीपल स्ट्रेन होते हैं जो बर्ड्स में हो सकते हैं, पर ये दोनों ही सीरियस इलनेस कराते हैं। तो ये बात आपको समझनी चाहिए कि ये बर्ड से इंसानों में बहुत ही रेयरली होता है, यूजली नहीं होता, बट हो सकता है। और दूसरा ये कि अगर होगा तो ये बहुत तेज़ी से फैलता है, और जहाँ जहाँ हुआ है, जहाँ जहाँ ये केसेस रिपोर्टेड हुए हैं वहाँ पे मोर्टेलिटी रेट बहुत ज़्यादा है, मरने की दर लगभग 60% के आसपास है, राइट। ये सबसे बड़ा इसका रीज़न है, इसलिए इतना प्रिकॉशन लिया जाता है। अभी बात करते हैं कि फिर मीट को खाया जाए या egg को खाया जाए कि नहीं। जो अभी डब्ल्यू एच ओ का रिकमेंडेशन ये है कि मीट खाया जा सकता है, चिकन खाया जा सकता है, बस उसको अच्छे से हमें उबालना है, बॉयल करना है। एटलीस्ट जो टेम्परेचर है वो 70 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा अगर जाता है तो ये सारे वायरस मर जाएंगे। तो और अंदर वो अंदर तक पूरा पका होना चाहिए। और सेम विथ egg के साथ भी है कि egg को आप इतने अच्छे से बॉयल करो कि उसके अंदर का जो egg yolk है वो तक सॉलिडिफाई हो जाए। ये दो करके खाया जा सकता है। और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि ये फैलता जो chicken है उसकी जो सलाइवा है उससे या उसके नेजल सिक्रीशन से या उसके आँख के सिक्रीशन से या उसके जो फीसेस होती हैं उससे फैलता है। तो ज़्यादातर केसेस में जो केस रिपोर्टेड हैं, जो इंसानों में हुए हैं, वो खाने से नहीं हुए, बल्कि जो लोग उसको पालते हैं, जो लोग उसको हैंडल करते हैं, जो उसके सिक्रीशन को फेंकते हैं, इन सब लोगों को हुआ है। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि वो हमें अभी जो करना है बचने के लिए, जो प्रिवेंशन है कि जो उसके कांटेक्ट में लोग रहते हैं उनको ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत है। मतलब कि वो जो पीपी किट है उसको पहन के रखें, मास्क लगा के रखें या फेस शील्ड लगा के रखें, हाथ को अच्छे से धुलना है, उसके कॉन्टेक्ट्स को अवॉइड करना है और जो लोग खाते हैं वो अच्छे से पका के खाएं। तो इन सब बातों का बेसिकली ध्यान रखना है और इससे बचना है हमें, क्योंकि प्रिवेंशन ही इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो हमें बचा के रखेगी। वैक्सीनेशन है नहीं, इन्फ्लुएंजा का जो सीजनल इन्फ्लुएंजा का जो वैक्सीन आती है जो इंट्रामस्कुलर लगती है उससे इसमें प्रोटेक्शन नहीं मिलता। दूसरे इन्फ्लुएंजा के टाइप में मिलता है, लेकिन जो एवियन इन्फ्लुएंजा है, जो bird flu है, उसमें उस वैक्सीन से प्रोटेक्शन नहीं मिलता। तो ये भी बात आपको आज समझनी ज़रूरी है। तो ये एक जो अभी रिसेंट में bird flu के बारे में थोड़ी सी मैंने जानकारी देने की कोशिश करी है। ये ज़रूर मैं उम्मीद करता हूँ कि आप जिस एरिया में bird flu के इंसिडेंट्स आए हैं वहाँ पे लोग ना खाएं तो ही बेहतर है। अगर खाते हैं तो अच्छे से पका के खाना है, थोड़ी सावधानी रखना, स्पेशली ऐसे लोग जो इसकी पूरी हैंडलिंग के प्रोसेस में इन्वॉल्व हैं, जो इसको पालते हैं, जो लोग इसको ट्रांसपोर्ट करते हैं, जो लोग इसको बेचते हैं, उन लोगों को ज़्यादा सावधानी बरतने की ज़रूरत है।